भगवान शंकर का अविशेक करना है, पहले जल चढ़ाया, जल, जल के बाद पंचा मरत भगवान की पूरी पूजन कर दी, फूल माला चढ़ा दिये, देप जला दिये, उसके बाद चार लोटे लिए, ओम नमशिवाय, ओम नमशिवाय, चार लोटे में चार अविशेक हो जा जो पूजन होती है, उसको उत्तर पूजन कहते हैं, दुबारा फिर पूजन की भगवान का बढ़िया पंचा मरत से अविशेक कर दिया, फूल माला चढ़ा दिये, आर्ति कर दिये, पूजन हाथ में जल लेके समरपन कर दिये, पूजन समरपन करके, जल ऐसे छोड़के, ऐ इतना करना है, इसका चमतकारिक परिणाम हमने देखे, अगर कोई ब्यक्ति बिलकुल एक पूजन हो गए, बिलकुल मरणासन स्थिती में पड़ा, कोई कहता है कि जहर खा लिया, डाक्टर कहते 24 गंटे और 40 गंटे 72 गंटे, भगवान संकर का कहीं एक आंत में पूजन करके थोड़ी सी चिता की बस, इतना सा कफन का तुकड़ा, वहीं का तोड़ के गीला करके चढ़ा दो, 24 गंटा नहीं आज मर सकता, 24 गंटे बाद फिर कर दो, 24 गंटा नहीं मरेगा, किसी की कुंडली में, किसी की कुंडली में अगर ऐसा योग है, कि कल सबेरे खत्म हो जाए, ब्रह्म मुहूर्त में सूर्योदय के पहले उठके पांच बार जय बजरंगवली, दोनों हाथ ऐसे उठा कर बोले, पांच बार जय बजरंगवली, जय बजरंगवली, 24 गंटा उसको कोई निमार साथ, ये अजमाय हुए जिनके साथ घटना होती है, जिनके साथ कभी कुछ ऐ पांच से इस पर्ष कल लो, तो आपकी अकाल मर्त्यू नहीं हो, ऐसा होती है। कारिस्तन, कलाम कोटी, गोबरा, नवापारा, राजिम, राइपुर, रूट, 36 गड़ में होने जा रहा है, धन्यवाद